टार्गेट किया गया है दो की तो मौत हो गई है एक अभी उस्पिटला जा भी दो घंटे पले की बात नहीं बिल्कुल और इस पे मतलब लोग जनशक्ती पार्टी की तरफ से मैं भी मैं जितनी इसकी निंदा की जाए इस घटना की उतनी कम है बट साथ ही में कहीं न कहीं इस बात को सुनिश्चित करने की जिम्मेदारी हमारे मुख्य मंतरी की भी होती है भाई हम लोगों ने बिहार फर्स बिहारी फर्स में हम लोगों ने प्रवासी मंतराले के गढ़न के उसके निर्मान की हम लोगों ने बात की थी वो मंतराले का काम ही इस बात को देखना है कि भाई दूसरे प्रदेश में जो बिहारी रह रहे हैं उनकी सुनिश्चित किया आए दिन हम लोग विबिन प्रदेशों में ऐसी घटना देखते हैं जहां बिहारियों के उपर अत्याचार होता है उनको उनकी हत्या की जाती है उनको प्रतारित किया जाता है इस बात को सुनिश्चित करने की उनकी सुनिश्चित करने की जिम्मेदारी बिहार सरकार की है कि अगर कल को मेरे प्रदेश का कोई लड़का दूसरे प्रदेश में है सिक्षा के लिए रोजगार के लिए वो वहाँ पर सुरक्षित रहे वहाँ पर किसी तरीके कि उसको कटना ही नहीं हो मैं कितने ऐसे युवाओं को जानता हूँ भई एक बार बैंगलॉर का एक शातर है जो वहाँ पर हैकर वेवसाई करना चाह रहा था निरंतर्ता में मैंने मुख्यमंद्री निदीश कुमार जी को मैंने इस बारे में पत्र लिखा कि वहाँ पर उसको प्रतारित किया जा रहा है उसको कटनाईया होती है पर राज जिस सरकार इन बातों को सुनने के लिए तयार नहीं है आज जिस तरीके से कश्मीर में ये घटनाए देखने को मिल रही है जिसमें बिहार के भी लोग है जो वहाँ पर रोजगार या वेवसाई के कारण है और उनकी निर्मम ऐसे हत्या की जा रही है वहाँ पर रातंकियों दुआरा इस बात पर मैं चाहूँगा कि मुक्यमंतरी नितीश कुमार जी वहाँ के गवर्नर से बात करें वहाँ से सीविदा समवाज स्थापत करें उनके साथ और वहाँ से बात करकर इस बात को सुनिश्चित करें कि भवश्य में कम से कम किसी और ऐसे बिहारी की किसी दूसरे प्रदेश में इस तरीके से निर्मा भcket्टश नहीं हो और उनके परिवार के सद्ध्से को मुआफ़जा मात्र देने से भाई नहीं होता एक कमाउ सद्ध्से मातर दो लाग का आप उनको मुआफ़ा दे रहे हैं एक ऐसे परिवार का जिसका कमाउं सदस्य की हत्या अगर वो कमा रहा होता बिहार में तो उसको कश्मीर जाने की सुरत क्यों पड़ती कश्मीर वो गया कमाने के लिए और वहाँ पर उसकी हत्या हो गई और कोई नहीं बचा तो जो भी ऐसे हैं जिनकी हत्या दूसे राज्य में होई है उनके परिवार वालों को कम से कम सरकारी नौकरी तो मुख्यमंतरी नितिश कमाची दे ताकि उनकी हत्या के बाद उनकी जिविका के उपर उनके परिवार के रहन सेन के ओपर किसी तरीके की कड़ना ही ना है